ये सिर्फ लाल पत्थर से बनी कोई इमारत नहीं है इसका बनना इतिहास में एक बड़ी घटना थी और इसने अपने निर्मान से लेकर अब तक ऐसी ऐसी घटनाओं को देखा है जिन्होंने इतिहास का रुख बदल दिया ये है दिल्ली का लाल किला दिल्ली का वो हिस्सा जो पुरानी दिल्ली कहा जाता है वहीं इतिहास के पन्नों को पलटता संभालता लाल किला आज भीड भाड़ वाले इलाके से खिरा है शान्त है लेकिन खामोश नहीं संद 1627 में जब मुगल बादशा शाजाहां तख्त पर बैठा तो देश में अमन्चैन था बादशा को बड़ी-बड़ी इमारतें बनवाने का शौक था उसकी राजधानी आगरा में थी लेकिन आगरा की गर्मी उसे रास नहीं आई उसने तैय किया कि मुगल सामराज्य की राजधानी अब दिल्ली हो काफी सोच विचार के बाद ताल कटोरा बाग और राइसीना पहाडी का चुनाव नए शहर के लिए किया गया लेकिन बादशाह के दो नामी कारिगर उस्ताद हमीद और उस्ताद एहमद ने यमुना की किनारे खुले मैदान को किले के निर्मान के लिए बिलकुल सही बताया सन 1649 में लाल किले की नीव रखी गई नौ सालों तक कारिगरों, शिल्पकारों और मज़दूरों की कड़ी मेहनत के बाद लाल किला बन कर तयार हुआ इसी कले के सामने शहर शाह जहानाबाद बसाए गया, जिसे अब दिल्ली कहा जाता है आलिशान लाल कले के तयार होने के समय बादशा काबल में थे खबर मिलते ही बादशा दिल्ली के लिए रवाना हुए नजूमियों और जोतिशियों के निकाले गए महूरत के समय पर बादशा यमुना के सामने दरियाई दर्वाजे से कले में दाखिल हुए खाई को पार करने के लिए लकडी का पुल था इस मौके पर लाल कले में एक शानदार समारों हुआ जिसकी सजावट कमाल की थी और सामनी की दीवार 110 फुट उंची है इसमें 75 फुट दीवार खंदक की सतह से उपर है और बागी खंदक की सतह तक है कले के पीछे यानि पूर्व में यमुना नदी कले के साथ बहती थी और तीन तरफ खंदक थी इन में रंग बिरंगी मचलियां थी खाई के साथ साथ हरे भरे बाग थे लेकिन बिटिश शासनकाल में ये गाइब हो गए लाल किले और सलीमगड किले को जोड़ता एक पुल है लाल किले से सटा हुआ सलीमगड का किला है जिसका निर्माण शेरशासूरी के बेटे सलीम शासूरी ने सन 1546 में करवाया था सलीमगड किले का इस्तेमाल शाही गैद खाने के रूप में होता था लाल किले की प्राचीर का निर्माण औरंग जेबने करवाया था किले को आर देने के लिए उसने ये दीवार बनवाई जिसे गुंगट वाली दीवार कहा जाने लगा शाजहा ने अपनी कैद के दिनों में से आगरा से औरंग जेब को लिखा था कि दीवार बनवा कर मानुख किले की दुलहन के चेहरे पर तुमने नकाब डाल दी है किले के दक्षण में दिल्ली दर्वाजा है जो जामा मस्जिद की तरफ है बादशाह इसी दर्वाजे से नमाज पढ़ने जामा मस्जिद जाया करते थे सन 1903 में लौट कहजन ने इस दर्वाजे के दोनों और पत्थर के हाथी खड़े करवा दिये किले के पांच दर्वाजे थे लेकिन लाहोरी दर्वाजा मुख्य दर्वाजा था ये दर्वाजा चानी चौक के ठीक सामने पड़ता है लाहोरी दर्वाजे से प्रवेश करते ही छत्ता बाजार शुरू हो जाता है इस छत्ते के दोनों ओर दुकाने हैं और बीचों बीच एक चौक है किसी जमाने में यहां हर किस्म का सामान बिखता था आज ये बाजार सैलानियों के लिए बड़ा आकर्शन है लाहौरी दर्वाजे के छट्ते से निकल कर नजर पढ़ती है नकार खाने की दुमंजिला इमारत पर बीच में एक चौक था जिसका सरूवर अब मैदान बन चुका है चौक के इर्दगिर्द, मनसबदारों, सामंतों के मकान, दफ्तर और बैठके थी जो अब धूल में मिल चुके है चौक से जरा आगे बढ़ते ही नकार खाने का दर्वाजा है जिसे हतिया पूल कहते थे कुछ कहते हैं इसका ये नाम इसलिए पड़ा क्यूंकि दर्वाजे के दोनों और पत्थर के हाथी खड़े थे इस दर्वाजे से आगे किसी को भी अपनी सवारी में बैठकर जाने की इजादत नहीं थी सिर्फ शाही खांदान के सदस्यों को छोड़ कर नकार खाने में हर रोज पांच बार नौबत बज़ती थी इतवार को सारे दिन नौबत बज़ती थी इसके अलावा बादशाह के जन्म दिन पर भी पूरे दिन नौबत बजा करती थी दो मन्जिला नकार खाने का दालान सतर फुट चोड़ा और च्छे आलिस फुट उंचा है जिसके चारू कोनों पर बुर्जियां है इसी नौबत खाने में मुगल बादशाह जहादार शाह और फरुख सेर को गतल किया गया था नकार खाने से सामने नजर जाती है तीवान आम की ओर इसने वो शान उशौकत वो दोर भी देखा जब कले में बादशाह के पहली बार आने पर जो जलसा हुआ तब यहां चांदी के खंबों पर दल बादल नाम का एक आलीशान शामियाना लगाए गया था जिसके कीमत उस समय एक लाख रुपए थी इसे बनाने में साथ साल का समय लगा और इसे एमदाबाद के शाही कारखाने में तैयार करवाए गया था यहां जगे जगे बेश कीमती कश्मीरी कालिंग से सजावट की गई ऐसी सजावट ऐसी शान जिसका मुकाबला दुनिया में कहीं नहीं था यह दीवान आम का दालान है जिसने मानो इतिहास के इतने उतार चड़ाव देखे कि चुप़ी सी साथ ले दीवान आम में जहां जहां सूने का काम और कीमती पत्थर जड़े हुए थे उन्हें निकाल लिया गया लेकिन उसकी जो निशान बागी है वो भी कम खुबसूरत नहीं है तीन तरफ से खुले दालान की लंबाई असी फुट और चौड़ाई चालीस फुट है च्छत की उंचाई तीस फुट है इस दीवान आम की खुबसूरती लाल खंबों की खतारों से कई गुना बढ़ जाती है दालान में साथ साथ दरों की तीन खतारे हैं हर एक दर में चार चार खंबे 6-6 फुट के अंतर पर हैं दालान के आगे दस बड़े खंबे हैं दीवाने आम की पीछे की दीवार के बीच में 21 फूट चौड़े संगमर्मर पर पच्ची कारी का बेहत खुबसूरत काम है बेल बूटे, फूल पत्तियां किसी बागीचे का एहसास कराते हैं पत्थर की चुड़ियां लगता है उड़ने को बेचैन हैं खुबसूरत रंगीन पत्थरों का काम मन को लुभाता है यहीं आठ फूट उँचाई पर सिंगहासन की जगे है जब कभी दरबारे आम होता था, बादशा यहीं बैठते थे उनकी सिंगहासन की नीचे संगमरमर का एक सुन्दर तख्त है जो तीन फुट उँचा, साथ फुट लंबा और चार फुट चौड़ा है इसी तख्त पर खड़े होकर वजीर बादशा से निवेदन करते या कोई अर्जी पेश करते थे इस तख्त का खुबसूरत महंगा काम लोग ले गए दीवाने आम में बेहत खास मुखों पर तख्त ताउस लाया जाता था जिस पर बादशा बैठते थे दीवाने आम के उत्तर में सेहन से निकल कर दर्वाजा था जिसे लाल परदा कहते थे वहां से नदी की दीवार की और दीवाने खास, हमाम, मूती मस्जिद और बादशा के नीजी मकान थे यहीं से रंग महल और जनान खाने को रास्ता जाता है इसी के उत्तर की और मशूर हयात बख्ष बाग था जिसका अब नामु निशान भी नहीं है दीवाने खास की शांदार इमारत संग मरमर की बनी हुई है इसके दालान की लंबाई 90 फुट और चोड़ाई 66 फुट है इसकी छट चांदी की हुआ करती थी पूरा दालान संग मरमर का बना हुआ है चारों कोनों पर बुर्जियां हैं जिनके कलश सुनहरी है दीवाने खास के बीचों बीच एक नहर बहती थी जिसे नहरे बहिष्ट कहते थे जगा जगा इसमें फवारे चलते थे दालान के भीतर कमरा 48 फुट लंबा और 27 फुट चोड़ा है इसी में संग मरमर का वो चबूत्रा है जिस पर तखते ताउस था इसी दीवाने खास में लिखा है अगर फिर्दोस पर रुए जमी अस्त हमी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्त यानि यदि पृत्वी पर कहीं स्वर्ग है तो वो यहीं है यहीं है यहीं है तखते ताउस हीरे जवाहराद से जड़ा सिंगासन था जिसमें ठोस सोने के च्छे पाए थे इसमें जवाहराद मोतियों और नीलम से जड़े दो मोर थे तखते ताउस की कीमत का अंदाजा सत्रवी सदी में भी करोड़ों रुपयों में लगाए गया था दीवाने खास वो जगा है जहां मुगल बादशा मुहम्मद शाह से नादिर शाह मिला इरान का राजा वही नादिर शाह जिसने दिल्ली को लूटा तखते ताउस ले गया और यहीं धोके से बादशा से पगड़ी बदल कर कोईनूर हीरा भी अध्या लिया यहीं जनवरी 1858 में आखरी मुगल बादशा बाहदुर्शा जफर पर मुकदमा चलाने का अंग्रेजों ने ढूंबी किया शाह जहां के वैभव शाली दिनों से लेकर अंग्रेजी शासन तक कैसे कैसे दिन देखे हैं इस लाल खले ने दिवाने खास से उत्तर की और शाही हमाम है हमाम में तीन बड़े कमरे हैं जिन में सनान के लिए हौस हैं इस हमाम की दिवारें और फर्ष को कीमती रंगीन पत्थरों से सजाया गया है ठंडे और गर्म पानी की यहां विवस्था थी हमाम में नहर थी जिससे पानी पहुँचता था कहते हैं पानी को गर्म करने के लिए सवासो मन लकडियां जलाई जाती थी यहां के फवारों से गुलाब जल की फौहारें खुश्बूओं का च्छड़काव करती थी हमाम से उत्तर की और बहादुर शाह का बनवाया हीरा महल है इसे अठारह सो चौबीस में बनवाया गया था नहरे बहिश्ट जो उत्तर से दक्षन की और है यहां से गुजरती हुई दीवाने खास की और जाती है शाजहा के बनवाय लाल कले में औरंगजेब ने मोती मस्जद का निर्मान करवाया जो संग मरमर की बनी एक खुबसूरत इमारत है यह बादशाह और उनकी बेगमों के लिए बनवाई गई थी मस्जद में दाखिल होने के लिए बीतल का दर्वाजा है मस्जद के तीनों गुंबद संग मरमर के बने हुए है सन 1842 में बहादुर्शा ने जफर महल का निर्मान कराया जो लाल पत्थर का है यह महताव बाग के हौस के बीचों बीच है इसमें आने जाने के लिए एक पुल भी था 1857 के बाद यह हौस फौजियों के तैरने के लिए बना दिया गया दीवाने खास के दक्षन में संग मरमर के बने खास महल के बीच से नहर बेहती थी तस्बीख खाना, खाबगाह और बड़ी बैठक इस संग मरमर के महल की तीन तस्वीरे हैं तस्वीख खाना, बादशाह के एकांध ख्षनों में इबादत का गवाह होने के साथ वैभव का भी प्रतीक है यहां दीवार के बीच में संग मरमर का तराजू है और वहां लिखा है मीजान अदल यानि न्याय का तराजू तारों का जुर्मुट तराजू को घेरे हुए है और इसी तारों के जुर्मुट से निकलता हुआ चांद भी देखा जा सकता है पच्ची कारी और खुबसूरत जालियों का शिल्प बर्बस ही मन को मुह लेता है तस्वीर खाने में से शयन कक्ष का रास्ता है इन सभी कमरों में पच्ची कारी का खुबसूरत काम है जगे जगे कीमती पत्थर और नगी ने लोग निकाल कर ले गए नहरे बहिष्ट में बने संग्मर्मर के हौज में फूल पत्थियां पच्ची कारी की शकल में बिखरी बढ़ी हैं इनके बारीक सुराहों से फवारे निकलते थे नहरे बहिष्ट यहां से आगे रंगमहल की ओर चली जाती है खाबगाह की पूर्वी दिवार की और गुमबद वाला परामदा है यहां आठ कोणों वाला कमरा है जिसके उपर गुमबद है यह मुसम्मन बुर्च है इसी के नीचे यमुना की और दर्याई दर्वाजा है जिससे बाद्शा शाजाहां बड़ी धूमधाम से पहली बार इस किले में दाखिल हुए थे यहीं जरुखे से बाद्शा जनता को दर्शन दिया करते थे मुसम्मन बुर्च से ही 1857 में आखरी मुगल बाद्शा ने सामने के मैदान में खड़ी करांतिकारियों की फौच से बात की थी पुराना मुसम्मन बुर्च अब नहीं रहा ये बुर्च 1857 के बाद का बना है पुराने बुर्च पर सोने का पत्तर चड़ा था दीवाने आम के ठीक पीछे आलिशान रंग महल है इसका सहन बहुत चौड़ा है तेहरा दालान पांच हिस्सों में बटा हुआ है नहरे बहिश्ट इसके बीच से बहती थी जो इसे ठंडा रखती थी यहां फवारे थे खिले हुए कमल की शकल में संगमरमर का एक हौज है इस महल की चट चांदी की थी जिसे उखाड कर तांबे की लगा दी गई और बाद में तांबे की भी चट उखाड कर लकडी की सिंदूरी रंग की चट लगा दी गई मुगलों के एशो आराम का रंग महल 1857 के बाद इसे अंग्रेजों ने रसोई घर बना डाला जिस रंग महल को ठंडा रखने के लिए कितने जतन किये जाते थे वहीं अंग्रेजों ने आग जला दी मुम्ताज महल बड़े महलों में से एक था जिसकी चट के चारों कोनों पर सुनेरी चटरियां थी जो समय की मार नहीं जहल पाई 1857 के बाद इसे कैद खाने में बदल दिया गया अब ये संग्रहाले बन चुका है मुम्ताज महल के आगे दक्षण में बहुत बड़ा असद बुर्ज है 1803 के एक हमले में इस बुर्ज को बहुत नुकसान पहुँचा था लेकिन अकबर सानी ने बाद में इसको ठीक करवा दिया शहा बुर्ज कले के तीन मुख्य बुर्जों में से एक है ये उत्तर पूर्व के कोने पर है पहले ये तीन मंजिला था गुमबद 1857 की क्रांती में जाता रहा कले में हर जगे पानी जाने के लिए खिड़किया इसी बुर्ज में है इसी बुर्ज के पास से नहरे बहिष्ट यानि स्वर्ग की नहर निकलती है नहरे बहिष्ट को भरा रखने के लिए कले के बाहर से शह बुर्ज तक पानी उठाना एक बेहद मुश्किल काम था ये पानी संग मरमर की चादर से ठकरा कर हौज में गिरता था और वहां से नहरे बहिष्ट में समा जाता था इधर शाह बुर्ज के कमरों में पानी की कलकल गुँश्टी रहती थी हयात बख्षबाग के मैदान में संग मरमर की दो इमारतें सहेलियों की तरह बतियाती मालूम पड़ती है और ऐसा लगता है इनकी बातें जल महल चुपचाप सुनता रहता है उत्तर की इमारत सावन है तो दक्षन वाली है भादों इन दोनों इमारतों की बनावट एक जैसी है और सजावट भी एक जैसी थी पानी गिरने से इन्ने से जो आवाज होती थी वो बारिश जैसी लगती थी लाल किला मुगलों के जमाने से ही सत्ता का प्रतीक रहा मई 1857 में जब अंग्रेजों के खिलाफ विद्रो हुआ तब क्रांटीकारियों ने आखरी मुगल बादशा बहादुर्शा जफर के नित्रतु में आजादी के पहले आंदोलन का बिगुल यहीं से बजाया था 1857 में जब लाल किला अंग्रेजों के कबजे में आया उसके बाद इसमें बहुत सी तबदीलिया आई कले की कई अमारतों को ढहा कर फौजियों के लिए बैरक बनवा दी गई लाल किला अब बादशाह का आलीशान महल नहीं रहा वो अब अंग्रेजी फौज की चावनी बन गया था फिर 1940 के दशक में नेताजी सुभाज शंद्र बोस ने चलो दिल्ली का नारा दिया और लाल किले पर तिरंगा फैराने का आवान किया इसी लाल किले में आजाद हिंद फौज के अफसरों पर अंग्रेजों की और से मकदमा भी चलाए गया आजाद हिंद फौज के अफसरों को यहीं कैद करके रखा गया था इस एतिहासिक मुकदमे में पंडित नहरू, भूला भाई देसाई और कैलाशनात काडजू, बचाव पक्ष के वकील थे उस वक्त ये नारा देश भर में गूजा था लाल किले से आई आवाज सहेगल, धिल्लो, शाहन आवाज लाल किला मुगल सामराज्य के वैभव, शान शौकत, विलासिता और गौरव का गवा है तो उसने मुगलिया सल्तनत के पतन को भी देखा है बादशाहों की मजबूरियों पर आँसू बहाए है, जालिमों के जल्म और लुटेरों की लूट दर्च की है अंग्रेजों के खिलाफ एक बादशाह के नित्रतों में करांदिकारियों को लड़ते देखा है आजाद हिन फौज के अधिकारियों और जवानों पर मुखदमे की बहस को सुना है सौधीनता के लिए देश्ते उड़ती आवाजें भी इसके कानों तक पहुँची है वक्त के कितने दौर गुजर गए लाल किला हर दौर में अपने आप को जैसे ढालता चला गया इमारतें बनती हैं मिटती हैं किले भी आबाद होते हैं उजड़ जाते हैं लेकिन लाल किले जैसा कौन बनता है सिर्फ लाल किला बनता है